देखिए Velocity-Time graph, हम जानते हैं अगर कोई बॉडी मूव कर रही है, motion में है, तो टाइम बीतता जाएगा, motion चलता जाएगा, मतलब टाइम के साथ साथ Velocity होगी, नहीं चेंज होगी नहीं होगी पक्का, पक्की बात नहीं ना, मतलब टाइम और Velocity दोनों ही एक साथ चल सकती हैं, टाइम भी बढ़ता जाएगा, Velocity भी, अब ये तो हम नहीं करें चेंज होती जाएगी, फिक्स भी रहती है और चेंज भी हो सकती है। तो पहले हम बात कर रहे हैं अगर किसी बॉडी का यूनिफॉर्म motion है तो टाइम और Velocity graph कैसे बनेगा, ज़रा समझने की कोशिश करो। यूनिफॉर्म motion का मतलब क्या होता है? यूनिफॉर्म motion का मतलब क्या होता है? Having the fix value with time. Suppose उसकी Velocity 2 मीटर पर सेकंड है तो अगले सेकंड भी 2 मीटर पर सेकंड है, और अगले सेकंड भी 2 मीटर पर सेकंड है। तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा? देखिए हमने क्या किया, ये लिया एक्स एक्सिस और ये लिया वाई एक्सिस, है ना। एक्स एक्सिस टाइम एक्सिस है और वाई एक्सिस Velocity एक्सिस है। अब देखो ध्यान से, ये पॉइंट क्या बताता है? Zero time and zero Velocity. अब जीरो Velocity का मतलब यूनिफॉर्म motion थोड़ी होता है, तो motion ही नहीं हो रहा है, ठीक है। हमने कहा जिसमें जीरो टाइम है, हो सकता है बॉडी की कुछ Velocity हो, मतलब आप बाइक पे खड़े हुए और नहीं बाइक पे खड़े नहीं हुए, मतलब बाइक खड़े करके उसमें बैठे और आपने कांटा फिक्स कर लिया कि 70 पे गाड़ी आ, स्टार्ट चल दिए, एक सेकंड बाद 70, 2 सेकंड बाद 70, दे 70, दे 70, तो आपका ग्राफ कैसा बनेगा? अगर इनिशियल Velocity उसकी v मान लें, एक सेकंड बाद v, 2 सेकंड बाद v, 3 सेकंड बाद v, तो आपको कैसा ग्राफ मिलेगा? It will be parallel to the time axis. अब ये नहीं कहना कि एक और ग्राफ था उसमें parallel to the time axis था, वो कौन सा था? वो DisplacementTime graph था, उसमें बॉडी स्टेशनरी थी, ठीक है। ये Velocity-Time graph है, मतलब यहाँ पर जो ग्राफ मिलेगा it will be, it will be parallel to T axis, ये टाइम एक्सिस के पैरेलल होगा, पहली बात। <clears throat> इसके बाद इससे निकाल क्या सकते हैं, जरा देखिए ध्यान से। उसमें से कुछ नहीं निकाल सकते थे, डिस्प्लेसमेंट टाइम में क्या निकालते, बॉडी रखी हुई निकालें क्या, ठीक है। देखिए हमने कहा सपोज बॉडी किसी भी टाइम कहाँ पहुँच गई, ए पॉइंट पे पहुँच गई, है ना। यहाँ Velocity इसकी क्या है, v, v रहेगी, और टाइम कितना है, टाइम है टी वन। थोड़ी देर बाद हमने देखा कि बॉडी बी पे पहुंच गई और टाइम यहाँ कितना है, टी टू। इसका नाम रख दिया बी डैश, इसका नाम रख दिया हमने ए डैश। तो ए से बी तक जाने में बॉडी का डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, displacement in the body, displacement in the body कहाँ से कहाँ तक, फ्रॉम A to B. Displacement का फार्मूला क्या होता है? Velocity into time interval. Displacement का फार्मूला क्या होता है? Velocity into, velocity into time interval, time interval. Displacement, ये डिस्प्लेसमेंट है, डिस्टेंस नहीं है। इसको हमने एस मान लिया। अब जरा देखिए, यहाँ से यहाँ तक जाने में Velocity कितनी बॉडी की, वो तो वी है ना, वो तो चेंज हो नहीं रही, लाइट जला वाली, वो तो वी है ना। और टाइम इंटरवल कितना है, टाइम इंटरवल कितना है, T two minus T one. यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना है, T two minus T one. तो टाइम हो गया T two minus T one. इस ग्राफ में वी को कौन रिप्रेजेंट करता है, ये वाली हाइट ए डैश। और टाइम इंटरवल को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, ए डैश बी डैश। इस ग्राफ का शेप देख के मालूम ये कैसा शेप है, ये, ये जो हमने ग्राफ ये बनाया है इसका आकार कैसा दिख रहा है, रेक्टेंगल है। और अगर मैं कहूँ A A dash into A dash B dash, ये क्या है, लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी आपको क्या मिल रहा है, area of A B C D, area of A B B dash A dash. क्या सीखा आपने कि अगर कोई बॉडी में टाइम Velocity ग्राफ दिया हुआ है और बॉडी किसी टाइम से किसी टाइम तक चली, यहाँ से यहाँ तक चली, तो चली मतलब चली, जो Velocity यूनिफॉर्म motion का मतलब बॉडी रखी तो नहीं हुई है, चल रही है। तो यहाँ से यहाँ तक जाने में आप डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालोगे, तो जहाँ से जहाँ तक बॉडी गई है और टाइम एक्सेस के बीच का एरिया निकालोगे, आपको डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। मतलब समझिएगा, आगे हम जब प्रूफ करेंगे एक और प्रूफ होगा। ऐसे बॉडी यहाँ से यहाँ तक गई, हमने कहा यहाँ से यहाँ तक बॉडी गई, ये टाइम Velocity ग्राफ है, दूसरा ग्राफ में भी समझाएंगे। और हमने कहा बताओ यहाँ से यहाँ तक कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है, तो हमने क्या कहा, जहाँ से जहाँ तक बॉडी गई है और टाइम एक्सिस के बीच का ये वाला एरिया निकाल लोगे, वो आपको क्या मिल जाएगा, डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। समझ में आया? नोट करिए इसको। पहला वाला तो था भाई बॉडी का जो Velocity है वो यूनिफॉर्म, Velocity यूनिफॉर्म है। अभी क्या कहा है उन्होंने, एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है। एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है, पहले तो एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है, टाइम के साथ साथ अगर Velocity चेंज हो रही है तो यानी उस बॉडी में क्या है, एक्सेलरेशन है। एक Velocity बढ़ रही है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव है, जिसको कि एक्सेलरेशन कहते हैं। Velocity घट रही है तो एक्सेलरेशन निगेटिव है, जिसको आप निगेटिव एक्सेलरेशन या रिटार्डेशन कहते हैं। तो फिलहाल हम चूंकि बहुत बात हम कह रहे हैं एक्सेलरेशन की, तो हम फिलहाल पॉजिटिव बता रहे हैं कि Velocity बढ़ रही है। Velocity कैसे बढ़ रही है, हमारे कोई बॉडी की Velocity 10 मीटर पर सेकेंड थी, अगले सेकेंड 12 हो गई, कितनी बढ़ गई, तो उसका एक्सेलरेशन कितना हो गया, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अगले सेकेंड 14 हो गई, फिर कितनी बढ़ी, 2, अगले सेकेंड 16 हो गई। तो ये क्या हो रहा है, हर सेकेंड उसकी Velocity सेम बढ़ रही है, यानी उस पर एक्सेलरेशन है और कैसा है, यूनिफॉर्म है। समझ में आ गई बात। अच्छा, यहाँ दो केसेस हैं, बुक में ज़्यादातर फ-, वन केस होता है, हम दोनों केस एक साथ बनाते हैं। हो सकता है कि जिस बॉडी की का टाइम Velocity ग्राफ हम खींचना चाहते हैं, हम कहीं से टाइम मेजर करना शुरू करेंगे ना, जहाँ से हम टाइम मेजर करेंगे वो इनिशियल लाइन होगी। हम यहाँ खड़े हैं, यहीं पे ये वाली लाइन हमने खींची है इनिशियल लाइन। वैसे तो इनिशियल पॉइंट होता है, लेकिन अब यहीं पे कहाँ खड़ेगा, गोदी लेके खड़े हुए हैं किसी को, तो लाइनें खींच लेते हैं, थोड़ा दूर दूर खड़े होंगे। ये भी हो सकता है जब हमने टाइम का जीरो, रेडी स्टेडी गो, यही स्टेडी बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, बोलते होंगे, क्या होता है, steady steady ready steady go, ठीक है। हमने कहा स्टेडी स्टेडी गो, यानी टाइम हमारा जीरो से स्टार्ट हुआ और आप भागना शुरू की, तो आपकी इनिशियल Velocity कितनी थी, जीरो थी। तो ये केस, पहला केस लेंगे, फर्स्ट केस यहाँ पर लेंगे, यहाँ पर कि when initial Velocity zero, initial Velocity is zero. और ये भी हो सकता है कि जब टाइम देखना शुरू किया, आप पीछे से सर से वहीं से निकले, तब हमने घड़ी ऑन की, मतलब आप पीछे से कहीं से आ रहे होंगे और वहाँ से उस लाइन से होते हुए निकले एकदम से, हैं, जा रहे हैं, हाँ, टाइम ऑन कर दिया हमने, मतलब आपकी इनिशियल Velocity जीरो नहीं है। तो सेकेंड हम यहाँ ग्राफ लेंगे कि जब इनिशियल Velocity जीरो नहीं है, यानी इनिशियल Velocity जीरो नहीं है, उसको हमने यू मान लिया है, क्योंकि हम जानते हैं कि फिजिक्स में इनिशियल Velocity को किससे इंडिकेट करते हैं, यू से। अब देखो ध्यान से, इसके ग्राफ के बारे में बात करते हैं पहले, ठीक है। देखिए ये हमने टाइम और ये Velocity ग्राफ यहाँ भी हम खींच रहे हैं और यहाँ भी एक साथ खींचेंगे, एक साथ समझाएंगे, टाइम और Velocity यहाँ भी ग्राफ खींचेंगे, ठीक है। जिस समय टाइम जीरो था उसमें Velocity भी जीरो है, जब टाइम जीरो तो Velocity जीरो, पहले समझ लीजिए पहले। और यहाँ जब टाइम जीरो है तो Velocity जीरो नहीं है, वो यू है। समझ में आई बात? यानी ये टाइम एक्सिस है, ये Velocity एक्सिस है। अच्छा, ये जो वी लिख रहे हैं ये केवल Velocity को इंडिकेट कर रहा है, वो इनिशियल फाइनल की बात ना करिएगा। ये टाइम एक्सिस है और ये Velocity एक्सिस है। तो जिसमें टाइम जीरो है तो यहाँ इनिशियल Velocity यू है और इस वाले केस में जीरो है, ठीक है। टाइम बढ़ता जा रहा है तो Velocity यूनिफॉर्मली बढ़ रही है ना, तो आपको कैसा ग्राफ मिलेगा, Straight line, ऐसे एक straight line. समझ में आ गई बात, ठीक है। तो दोनों ग्राफ सेम है। उस ग्राफ में क्या है कि इसमें इनिशियल Velocity जीरो नहीं है और इसमें इनिशियल Velocity जीरो है, ठीक है। अब इसकी मदद से हम निकाल क्या सकते हैं, ज़रा समझिएगा। मान लिया कि इनिशियली बॉडी ए पॉइंट पर थी, यानी कहीं रास्ते में हमने देखा कि बॉडी ए पॉइंट पर थी, रास्ते में किसी टाइम पर हमने देखा बॉडी ए पॉइंट पर थी और टाइम कितना था यहाँ पर टी वन, Velocity कितनी थी उसकी वी वन, यानी यहाँ पर टाइम कितना था T one. Same graph इसलिए बना रहे हैं, सेम नाम, जिससे कि प्रूफ जो भी वैल्यू निकालेंगे सबके लिए सेम हो जाएगा। ये भी है, ठीक है। थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद बॉडी कहाँ पर आ गई, बी पॉइंट पर आ गई, है ना। ये बॉडी यहाँ पर आ गई और यहाँ से यहाँ जब गई है, ये टाइम कितना हो गया है, टी टू, Velocity कितनी हो गई है, we to, यानी टाइम कितना है यहाँ पर टी टू, Velocity कितनी है यहाँ पर we to. इसका नाम दे दो बी डैश, इसका नाम दे दो ए डैश, इसका नाम दे दो बी डैश, इसका नाम दे दो ए डैश। यहाँ तक तो बात समझ में आ गई। अब बताइए ए से बी तक जाने में टाइम कितना चेंज हुआ है, यहाँ से यहाँ तक जाने में T two minus T one, time कितना चेंज हुआ है यहाँ से यहाँ तक आने में, T two minus T one, ये सी पॉइंट है। और Velocity कितनी चेंज हुई है यहाँ से यहाँ तक आने में, V two minus V one, velocity कितनी चेंज हुई है, V two minus V one. समझ में आ गया बात। अब आप दोनों ग्राफ बना लो, एक ग्राफ को रब करेंगे, वैल्यू सेम निकलेगी, उसको दिमाग में रखिएगा। दोनों पहले ग्राफ बना लीजिए। देखिए बुक में या तो ये वाला ग्राफ होता है वो, या तो वो वाला ग्राफ जो बाद वाला है, दो में से एक होता है। कुछ लोग दोनों बना देते हैं। अब जरा ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर अगर हम कहें कि स्लोप ऑफ ए बी क्या होगा, अगर ए बी एक्स एक्सिस से यानी टाइम एक्सिस से थीटा एंगल बनाएगा, ये एंगल भी थीटा होगा ना, ये दोनों थीटा क्यों होंगे, क्या नाम है इसका? अगर ये थीटा है नीचे वाला, ये भी थीटा है, क्यों भाई, क्या नाम है, क्यों थीटा है? करस्पॉन्डिंग एंगल है। तो अगर हम इसका स्लोप ऑफ ए बी निकालेंगे तो टेन थीटा निकालेंगे ना। टेन थीटा क्या होता है, perpendicular upon base, perpendicular upon perpendicular V two minus V one और बेस है T two minus T one, यानी कि delta V upon delta T. इसको पहचानते हैं आप, delta V upon delta T क्या होता है, Acceleration होता है, यानी ये Acceleration है, ये क्या है, Acceleration है। तो आपने क्या देखा कि अगर हम स्लोप निकाल लें, स्लोप निकाल लें तो आपको क्या मिल जाएगा, Acceleration मिल जाएगा। आपको याद होगा इसके पहले टॉपिक में स्लोप निकाला था तो हमको क्या मिला था, वहां पर इसको बंद कर दो, इसको बंद कर दो। जब हमने वहां स्लोप निकाला था तो वहां क्या मिला था हमको, वहां Acceleration नहीं मिला था। नहीं, इसको बंद कर दो भाई, इसी चल रहा है। वहां जब स्लोप निकाला था तो हमको Velocity मिली थी, क्या मिला था, टाइम DisplacementGraph में जब हमने स्लोप निकाला था तो हमको क्या मिला था, Velocity मिली थी ना। यहाँ Acceleration मिलता है। ये ध्यान रखिएगा कि ओ स्लोप निकालें Velocity कहीं स्लोप में Acceleration, ये क्या हो रहा है, अरे भाई वो टाइम DisplacementGraph था, ये टाइम Velocity graph है, नोट करिए। अब देखिए एक चीज़ और निकालने जा रहे हैं, क्या निकालने जा रहे हैं नहीं बताएंगे, ठीक है।
एक नोटिंग करके लगा लेते हैं और निकाल देते हैं ना, भी नोट लगाओ, आगे लगाओ। सुनिए, बॉडी कहाँ से कहाँ तक गई है? ए से बी तक गई है। ए से बी तक गई तो ये तो बॉडी के जाने का रास्ता है और ये टाइम एक्सिस है। जरा इसको टाइम एक्सिस से मिला दो, ये एरिया, ये शेप कैसा बन जाएगा? ये, ये बॉडी, ये वाली लाइन, ये, ये, ये शेप कैसा बन रहा है? ये शेप को पहचानते हैं? अब 11th क्लास स्टूडेंट अगर ज्योमेट्रिकल फिगर नहीं पहचानता है तो बेकार मैथमेटिक्स लिए हुए है। ये ट्रेपेजियम बना हुआ है। बुक में क्या करते हैं, वो ट्रायंगल का एरिया और इस रेक्टेंगल का एरिया जो ऐड कर देते हैं। काहे को हम ऐड कर दें? तो हम निकालने जा रहे हैं एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। मेहनत देखिए करिए, ऐसे काम नहीं चलेगा। क्या है? A B B dash A dash, A B B dash A dash. अभी हम बता चुके हैं एरिया से क्या निकलता है, लेकिन हम नहीं बता रहे हैं। देखो इस ट्रेपेजियम का एरिया क्या होता है? ट्रेपेजियम कब होता है? जब दो साइड पैरेलल होती है आमने सामने की और दो साइड पैरेलल नहीं होती है। तो फॉर्मूला क्या होता है? Half into sum of parallel sides, मतलब A A dash plus B B dash, A A dash plus B B dash और इंटू इनके बीच की perpendicular distance A dash B dash. तो हाफ, अब देखो ध्यान से, ए ए डैश कितना है, इसकी लंबाई कितनी है, वी वन है ना, तो वी वन और प्लस बी बी डैश कितनी है, V two, V two into A dash B dash T two minus T one. इसको आप कह सकते हैं क्या लिखा है, ये एवरेज Velocity लिखी हुई है, ये एवरेज Velocity है ना भाई। अगर किसी बॉडी में दो Velocity हैं वी वन और we to, और दोनों को आधा <clears throat> ऐड करके हाफ करते हो तो उसी को तो एवरेज Velocity कहते हैं। तो इसको हम V average into time interval कह सकते हैं। और Velocity इनटू टाइम इंटरवल क्या देता है आपको? Velocity into time interval displacement देता है। तो ये डिस्प्लेसमेंट मिलेगा, जिसको कि हम फिलहाल डेल्टा एस से डिनोट करेंगे। समझ में आई बात? अभी हम थोड़ी देर पहले बता भी रहे थे कि अगर कोई बॉडी चल रही है, मान लिया उसकी Velocity कांस्टेंट है, चेंज हो रही है अलग की बात, चेंज हो रही है तो हमने एवरेज Velocity निकाल लिया, उसकी Velocity चेंज हो रही है तो जहाँ से जहाँ तक बॉडी गई है और टाइम एक्सिस के बीच का एरिया निकाल लो, आपको डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। ठीक है, देखिए अभी हम बात कर रहे थे यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। अब नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड का मतलब क्या होता है? पहले सेकंड आपने रफ्तार 10 थी, आपने 12 कर दी, कितना Acceleration है? 2। बाद अगले में 12 से 15 कर दी, 3 हो गया, 15 से 70 कर दी। नहीं, किसी को देखा, अरे भाईजान कितना अच्छा चलाते हैं, भाई साहब की रफ्तार 70 हो गई है, भाई साहब ध्यान नहीं दिए, आगे जाके पोल में लड़ गए, भाई साहब की Velocity 0 हो गई। तो ये कैसा Acceleration हो रहा है? नॉन यूनिफॉर्म हो रहा है। तो नॉन यूनिफॉर्म Acceleration motion में देखिए ग्राफ कैसे बनता है।
ये टाइम एक्सिस, ये Velocity एक्सिस। आप चाहो तो इसको एक्स और वाई करके बता दो ये टाइम है, ये Velocity है, और हम टाइम टी और वी लिख दिया हमने, ठीक है। तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो टेढ़ा मेढ़ा कुछ बनेगा भाई, पता नहीं किस टाइम में कितनी Velocity है, कभी घटी कभी बढ़ी, ठीक है। तो ये आपका नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड motion है। अब देखिए इससे निकलेगा क्या, हमने कहा ये तो जीरो है, किसी पोजीशन ए पर बॉडी थी, यहाँ पर टाइम कितना था टी वन, Velocity कितनी थी we one, फिर बॉडी कहाँ पहुँच गई बी पॉइंट पर, कितने टाइम पे टी टू, Velocity कितनी थी we to. क्या टेढ़ी मेढ़ी लाइन है, सीधी कर दो इसको, Velocity है we to. अब ए से बी तक जाने में, ए से बी तक जाने में ये, ये टाइम चेंज हुआ है, यानी सी कितना चेंज हुआ है T two minus T one, और ये Velocity चेंज हुई है V two minus V one. यहाँ भी हम क्या निकालेंगे, यहाँ भी स्लोप निकालेंगे, ठीक है। तो स्लोप निकालने से आपको क्या मिलेगा, Acceleration. क्या जब आप स्लोप निकालते हो तो टेन थीटा निकालते हो ना, क्या जिधर बॉडी जा रही थी, ये बॉडी जा रही थी, क्या राइट एंगल ट्रायंगल बना रहा है? नहीं बना रहा है ना। आपने ज़बरदस्ती इसको जो है सीधी लाइन मान लिया है, बॉडी उधर गई नहीं, तो आपका जो Acceleration मिलेगा वो एवरेज Acceleration मिलेगा, ठीक है, एग्जैक्ट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर क्या मिलेगा, एवरेज Acceleration मिलेगा, Acceleration. इसको हम ए बना के यहाँ पर ए वी कर देंगे। अब ये ना समझना सर, सर ने गला लिखा है यो आ, आ वी है, या वी नहीं है, ए एवरेज के लिए इंडिकेट किया गया है। ए एवरेज कैसे निकलेगा, slope of A B, slope of A B निकलेगा स्लोप ही, लेकिन चूंकि हमको ट्रायंगल में टेन थीटा लेना है और जिधर बॉडी जा रही है वो एक कर्व में जा रही है, वो, वो एक्चुअली straight line नहीं है, हमने जबरदस्ती उसको स्ट्रेट मान रखा है। तो ये आएगा आपका B C upon A C is equal to delta V upon delta T. तो इस ग्राफ से हम इस प्रकार से एवरेज Acceleration निकालेंगे, ठीक है। अच्छा, इसमें एक खास बात देखिए, बॉडी यहाँ से यहाँ गई, यहाँ से यहाँ गई, यहाँ से यहाँ गई, Velocity बढ़ रही है घट रही है? बढ़ रही है। तो यानी यहाँ पर Velocity इंक्रीज हो रही है, Velocity is increasing, increasing. तो आप कहेंगे ये तो अंडरस्टूड है, Acceleration का मतलब ही ये होता है। जी नहीं, Acceleration निगेटिव भी तो हो सकता है, उसे आप रिटार्डेशन कहते हो, लेकिन Acceleration निगेटिव भी हो सकता है। अगर Velocity डिक्रीज होगी तो ग्राफ उल्टा बनेगा, अभी हम नीचे बात बताएंगे, टेढ़ा बनेगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब एक और आता है कभी-कभी कि आपको इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन निकालना होता है। इंस्टेंटेनियस का मतलब क्या होता है? ताक्षणिक, तत्काल, फौरन, एट पर्टिकुलर टाइम, ठीक है। मतलब पाँच बजे, मतलब पाँच बजकर एक सेकंड नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना पड़े-, पड़ेगा, ये जो टाइम चेंज हो रहा है ना, इसको बहुत ही स्मॉल मानना पड़ेगा। तो ये फॉर्मूला आएगा A is equal to delta V upon delta T ही रहेगा, लेकिन हम डेल्टा टी को बहुत स्मॉल मानेंगे तो लिखेंगे limit delta T tends to zero. और ये बहुत स्मॉल चेंज होता है, इसको लिखते हैं D V by D T. Mathematics की भाषा में डेल्टा को डी लिखा जाता है। इसको आप पढ़ेंगे, डिफ्रेंसिएशन ये है। अभी अगले टॉपिक में जब प्रूफ करेंगे तो डिफ्रेंसिएशन मेथड्स वहाँ पे यूज़ होगा, ठीक है। ये नोट करिए, एक्सेलरेशन इंस्टेंटेनियस कैसे निकलेगा। देखिए, अगर आप टीवी ग्राफ बना रहे हैं और ये बेंडिंग अपवर्ड है, मतलब ऊपर की ओर मुड़ रहा है, यानी कि कैसा ग्राफ बन रहा है, ये टाइम एक्सिस है, ये Velocity एक्सिस है और ये ग्राफ ऐसे मुड़ रहा है। देखो ये जीरो से भी जा सकता है, कहीं और से भी जा सकता है, ऐसा नहीं कि जीरो से ही जाएगा। अब जीरो हम फिलहाल जीरो से ले जा रहे हैं, ये ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है। और इसमें क्या हो रहा है, ये टाइम एक्सिस है और ये Velocity एक्सिस है और ये नीचे की ओर झुक रहा है। दोनों में अंतर क्या है, इसमें Velocity इंक्रीज हो रही है, इसमें Velocity डिक्रीज हो रही है। तो जिसमें इंक्रीज हो रही है तो हम कहेंगे कि acceleration is continuous increasing. Velocity increasing मतलब कौन सा, कौन increasing, acceleration. Then acceleration is continuously increasing, इसमें Acceleration इंक्रीज हो रहा है और अगर डाउनवर्ड है तो देन Acceleration इज डिक्रीजिंग. और डिक्रीजिंग मतलब Acceleration वहां पर कैसा है, रिटार्डेशन है। उसका नाम हम क्या देंगे कि उसमें रिटार्डेशन हो रहा है, ठीक है। देखिए अभी जब बॉडी चल रही थी तो हम जहाँ पे खड़े हुए थे, जिसको कि हमने इनिशियल लाइन माना है, वहीं से तो उसकी Velocity काउंट कर रहे थे। अब ये कह रहे हैं कि अगर बॉडी हमसे दूर है और वापस लौट के आ रही है, ठीक है, तो यानी कि आप बॉडी किधर आ रही है, इनिशियल पोजीशन की तरफ आ रही है, ठीक है। तो अगर ऐसा हो रहा है, ये टाइम Velocity graph है, टाइम Velocity graph है, तो यानी कि यहाँ के रुकना पड़ेगा ना उसको, तो यानी कि उसका ग्राफ ऐसे बनेगा जाकर के, तो थीटा क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन 90 डिग्री। और आप जानते हैं कि इस लाइन का जो स्लोप है वो आपको क्या देता है, Acceleration. तो जब इसमें Acceleration निकालोगे तो टेन थीटा लगाओगे ना स्लोप निकाल करके, और थीटा यहाँ पर 90 से बड़ा है, तो 90 से बड़ा होने पर ये वैल्यू निगेटिव आ जाती है, is equal to negative, क्योंकि 90 की से जब बड़ी वैल्यू टेन की हो जाएगी तो वैल्यू निगेटिव आएगी, आगे पढ़ाया जाएगा आपको मैथमेटिक्स में। और Acceleration की वैल्यू निगेटिव क्या कहलाती है, उसी को हम रिटार्डेशन कहते हैं, यानी बॉडी में रिटार्डेशन हो रहा है, ठीक है, Velocity डिक्रीज हो रही है, ठीक है। अब देखो टाइम Acceleration ग्राफ, इसमें हम Acceleration यूनिफॉर्म मानेंगे, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड, यही हम मान के इसमें ग्राफ खींचेंगे। मतलब बॉडी के अंदर Acceleration है, मतलब उसकी Velocity चेंज हो रही है, मतलब, मतलब हर सेकेंड सेम सेम चेंज हो रही है, मतलब पहले 10 थी, अगले सेकेंड 12 थी, अगले सेकेंड 14 थी, अगले सेकेंड 16 थी, यानी कि हर सेकेंड कितना चेंज हो रही है, 2, तो उसका Acceleration 2 है। तो अगर हम ग्राफ खींचें तो हमने कहा भाई ये टाइम एक्सिस है और ये Acceleration एक्सिस है, ठीक है, और ये जीरो टाइम पे बॉडी का Acceleration ए है, एक सेकेंड बाद ए है, 2 सेकेंड बाद ए है, तो आपको ग्राफ क्या मिलेगा, parallel to the time axis, यानी यहाँ पर Acceleration कैसा है, यूनिफॉर्म Acceleration, यूनिफॉर्म Acceleration है, ठीक है। तो इसमें हम ग्राफ में क्या मिलेगा, we get a straight line, straight line ऐसा है इसलिए नहीं straight line, ये स्ट्रेट तो ऐसे भी होता है, straight line parallel to time axis, parallel to time axis. अब इस ग्राफ से हम निकाल क्या सकते हैं, जरा समझिएगा, हैं, पैरेलल लिखा तो है, टाइम लिखा हुआ है, एक्स, अच्छा टाइम एक्सिस लिखा हुआ है, ये कहो ना Acceleration गलती से लिख दिया, हमने जानबूझ के गलत लिखा, जिसे सामने बैठा हुआ, बैठा हुआ व्यक्ति देखे तो हम लिख क्या रहे हैं, यानी वो ध्यान नहीं दे रहा है। अब देखो हमने कहा किसी टाइम बॉडी ए पॉइंट पर थी, ठीक, ए पॉइंट पर थी तो टाइम कितना था, टी वन, थोड़ी देर बाद कहाँ पहुंच गई, बी पॉइंट पे, टाइम कितना था, टी टू, इसका नाम दे दिया बी डैश, इसका नाम दे दिया ए डैश। अब आप कहेंगे क्या इसके रिश्तेदार हैं, वी के नीचे बी डैश ही दिया जाता है, आप डी कर दो, जेड कर दो, आपकी मर्जी। यहाँ से यहाँ तक टाइम कितना चेंज हुआ है, T two minus T one, और Acceleration तो यही रहेगा ना, ये, ये तो यही रहेगा। तो अगर हम चेंज इन Velocity निकालें, इससे क्या निकलता है, change in Velocity, change in Velocity delta V. तो चेंज इन Velocity का फॉर्मूला क्या होता है, देखो Acceleration का फार्मूला होता है change in Velocity upon time interval. अगर चेंज इन Velocity का निकालेंगे तो क्या आएगा, ए इंटू टाइम इंटरवल, ये तो निकलेगा। तो इसका मतलब होगा ए इंटू टाइम इंटरवल। इस ग्राफ में कौन सी लाइन है जो ए को रिप्रेजेंट कर रही है, ये वाली हाइट, ये ए डैश, ठीक है, और टाइम को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, ए डैश बी डैश। और अगर ये शेप देखो इसका, इस ग्राफ का शेप कैसा है, रेक्टेंगल है, और ये क्या मिल रहा है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल।
A B B dash A dash, ठीक है। <clears throat> पहले समय में जब किसी डिग्री कॉलेज में जब नकल लड़के कराते थे, अपना खुद, खुद आता नहीं था, दूसरों को कराते थे। तो जैसे कोई क्वेश्चन ऐसा ग्राफ बन के आया, ऐसा कुछ पेपर में आया है, अब वो ढूंढ रहे हैं किताब में बाहर, ऐसा ग्राफ मिल गया, ओ मिल गया मिल गया मिल गया, फाड़ दिया। उन्हें ये देखना चाहिए कि दिया क्या है, टाइम Acceleration ग्राफ है, और मिला जो वो कैसा था, उसमें टी और एस दिया था, उन्होंने ये पढ़ा ही नहीं। तो ये ध्यान रखना, नकल करते वक्त नहीं, मैं ऐसे समझा रहा हूँ कि इसमें से ग्राफ किसके किसके बीच आ रहा है, ग्राफ सब तीनों एक जैसे दिख रहे हैं आपको, ठीक है, करिए इसको।